महाराष्ट्र के राज्यपाल द्वारा सम्मानित किए गए DrAbdulRahmanVanu. प्रधानमंत्री NarendraModi के स्वच्छ भारत अभियान को घर-घर पहुंचाने में जुटे DrAbdulRahmanVanu को GauBharatBharti सर्वोत्तम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये पुरस्कार उनके द्वारा किए जा रहे सामाजिक कार्यों को देखते हुए दिया गया है। डॉक्टर वनू का ये सम्मान महाराष्ट्र के महामहिम राज्यपाल BhagatSinghKoshyari के करकमलों से किया गया।
मेरा नाम अब्दुल रहमान वनू है। मैं SwachhBharatAbhiyan का महाराष्ट्र स्टेट का कन्वेनर हूँ और इसके साथ में मैंने माइनॉरिटीज़ के लिए बहुत कुछ काम करने के लिए अपनी ज़िंदगी के बहुत सारे एक्सपीरियंसेस को शेयर करते हुए अपलिफ्टिंग लोगों में लाने के लिए बहुत जद्दोजहद की है और करता रहूँगा। इस, इस बा, इन सब बातों को समझकर ये गौ भारती, GauBharatBharti जो अवार्ड कल राजभवन में हुआ और मुझको उन्होंने उस अवार्ड के लिए सेलेक्ट किया और अवार्ड मिला मुझको कल। मैं अमान जी का आभारी हूँ इस मामले को लेते हुए और माननीय गवर्नर साहब का भी आभारी हूँ कि उन्होंने उनके हाथों हमें ये अवार्ड मिला। GauBharatBharti जो है वो एक ऐसी संस्था है, एक ऐसे न्यूज़पेपर्स में वगैरह उनके हैं और ये जो गौशाला है और गाय के बारे में जो भी अच्छा उनके लिए होना चाहिए उनके बारे में वो काम करते हैं। और उनको ऐसा लगा कि हम किसी भी कास्टिज़म को छोड़ के किसी भी रिलीजन के इश्यूज़ को पकड़ते हुए काम नहीं करते हैं, हम एक यूनिवर्सली काम करते हैं, एक इंसानियत के नाते काम करते हैं और जो अच्छी होनी चाहिए चीज़ उसको लेके चल के काम करते हैं। तो हमारे काम को देखते हुए उन्होंने मुझको यहाँ पर आमंत्रित किया और अवार्ड से नवाजा। तो इसका मैं धन्यवाद करता हूँ कि हमारी काम करने की जो एक कोशिश जो है वो कामयाब होने के रास्ते पे जा रही है और हम जो समझते हैं कि हमें माइनॉरिटी के लिए जो काम करना है वो उसके लिए हम आगे जो जा रहे हैं उसकी ये एक आप कड़ी कहें तो भी बुरा नहीं होगा और गलत नहीं होगा।
डॉक्टर वनू इस समय रिटायर्ड एसीपी नीलेश सावंत के उस संगठन से जुड़े हुए हैं जो एक गांव के लोगों को 500 गाय दान में देकर उन्हें आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने की कोशिश में जुटा हुआ है।
अभी आपको मैं एक मिसाल बताऊं कि मैं उन लोगों के साथ में जुड़ा हूं जिन्होंने 500 गाय एक गांव को फ्री में दे दी है।
अब उनका काम सिर्फ ये, हमने उस चीज़ को इस तरह से मेंटेन कर दिया है कि ये 500 गाय हमने उनको अपनी ओनरशिप में उनको दे दी कि ये गाय आप आज से आपकी हो गई, इसके बाद इसके अंदर से जो भी तुमको फ़ायदा पहुंचेगा वो आपका होगा। अभी हमने ऐसा करने से दो चीज़ें पैदा की है। हमने उन लोगों में एक काम और मेहनत करने की एक जागरूकता पैदा की है कि चलो अपना बिज़नेस शुरू करते हैं। जब गाय दूध देती है तो हमने कहा तुम मार्केट में अगर समझो पचास रुपये से एक लीटर दूध मिलता है तो तुम वो दूध पहले हमको देना पचास लीटर, पचास रुपये के हिसाब से पर लीटर, और अगर हमको नहीं चाहिए तो आप अपनी रकम से बेच के वो रकम आप रख सकते हो। तो ये जो हमने उन लोगों के लिए काम किया है, ये काम एक इंडिपेंडेंट बनाने के लिए काम किया है और ये बहुत सक्सेसफुली चल रहा है। हमारे पास जितनी पॉसिबिलिटी थी हमने वो की है और उस पर हम अभी दूध उनसे लेते हैं, बाद में हम किसी और हमारे एक पार्टनर्स हैं उनके साथ उसको प्रोसेस करते हैं, उसको घी वगैरह बनाते हैं और हम कम से कम दामों में उसको देते हैं। ये बहुत बड़ा तो कारोबार नहीं किया है हमने, कारोबार किया ही नहीं है। ये हमने सिर्फ उन लोगों को 500 गाय देकर हमने उनको एक इंडिपेंडेंट बनाने की एक जद्दोजहद की है और उसमें हम कामयाबी से आगे चल रहे हैं। हमें लगता है कि इस तरह से अगर हर इंसान दो, पाँच, दस जो भी उनकी हैसियत होगी, अगर इस तरह से गांव में जाके दे के इस प्रोसेस को करेगा तो मेरे ख्याल में बहुत सारे गांव इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। जहाँ पे गाय और मौजूद हैं वहाँ पर दूसरा काम मिलना मुश्किल है, तो शायद ये घर के बच्चे औरतें भी मिल के काम कर सकती हैं। तो this will be a great help for villages.
DrVanu ने इस मौके पर गाय की अहमियत बताते हुए कहा कि सन अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के समय जब अंग्रेज़ों ने बकरीद के दिन गाय कटवाने की अफवाह फैलाकर हिंदू मुसलमानों में दंगा फसाद करवाने की कोशिश की, तो उस समय दिल्ली के शासक BahadurShahZafar ने एक फरमान जारी किया था जिसमें कहा गया कि इस बकरीद पर किसी भी जानवर की कुर्बानी नहीं दी जाएगी। BahadurShahZafar ने देशवासियों से कहा कि इस ईद पर जानवर की नहीं, दुश्मन की फौज की कुर्बानी ही असली खुशी होगी।
अब जब ये आप देखेंगे, ये तो हम आज के दौर की बात करते हैं। जैसे अगर आपने पढ़ा होगा, मुग़लों के ज़माने में भी, BahadurShahZafar थे, उनके ज़माने में भी ये कई मर्तबा सख्ती से कहा गया है कि आप गाय को इस तरह से, जैसे एक मरतबा ऐसा किस्सा हुआ था कि उन्होंने उसको पब्लिक में ले आके कुछ उनके साथ में कलर्स वगैरह का काम किया था, तो लोगों ने कंप्लेंट की थी, तो उस पर उन्होंने सख्त कदम उठाए थे कि आपको सामने जो भी मज़हब होगा उसका एहतराम करना ज़रूरी है। अगर आपको किसी कार्य करने से सामने मज़हब को तकलीफ़ होती है तो आप वो कार्य नहीं करें। ये मज़हब इस्लाम में भी सिखाया गया है कि हमको अपने मज़हब की भी, अपने मज़हब का भी एहतराम करना है और सामने जो भी हो उसके मज़हब को भी एहतराम करने के लिए हमें उसकी ताकीद की गई है। तो मेरे ख्याल में इंसानियत का अच्छी, इंसानियत की अच्छी मिसाल है कि हम इन चीज़ों को सामने रखते हुए अगर गाय को गौ माता कहकर इसको अगर कहा जाता है हिंदुस्तान में और उनसे लोगों के जज्बात को ठेस पहुंचती है, तो मुझे लगता है कि हमें उसको, उसका एहतराम करना चाहिए और कुछ ऐसे अल्टरनेटिव पैदा करने चाहिए जिसकी वजह से चीज़ें आसान हो जाएं और मामला हल हो जाए। This should be considered.
इसी के साथ DrVanu ने मुगल शासकों में Babar का भी जिक्र किया कि Babar ने अपने बेटे हुमायूं को बाबरनामा में वसीयत की थी, जिसमें गाय की अहमियत बताने के साथ ही कहा गया था कि जब तक तुम गाय हत्या को नहीं रोकोगे तुम हिंदुस्तान पर राज नहीं कर सकते हो।
जी, वो भी मैंने पढ़ा है कि Babar ने अपनी वसीयत में, अ, हुमायूं के लिए लिखा हुआ था, अपनी वसीयत कर दी थी कि आप गाय का एहतराम करोगे, उनके साथ में जो भी चीज़ें होती थी वो नहीं करोगे। ये अभी आप सोचिए कि ये हम कितने सालों पहले पुरानी बातें करते हैं, तारीख़ की बातें करते हैं, तो जब ये पुरानी चीज़ें हैं, हम वक्त जैसे जैसे गुजरता है हम उसको भूलते जाते हैं। शायद हमें थोड़ा सा अपने आप पर वर्कआउट करना चाहिए कि हमें अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, उन्हीं चीज़ों पर फोकस करके इंसान अपनी ज़िंदगी को आसान बना सके और खुशहाल रह सके। जैसे अभी कोरोना का, अ, मामला चल रहा है, आपको पता है कोरोना के मामले में गंदगी दूर रहना चाहती है, हमको गंदगी दूर से दूर रहना, गंदगी को दूर रखना है, सफाई में रखना है, स्वच्छता में रहना है। तो ये सब चीज़ें आज की requirement of eleventh hour for us, for a better living. तो मेरे ख्याल में अगर आपको ये ज़रूरी है जीने के लिए, अच्छा ही, अच्छे से जीने के लिए, तो आपको करना मेरे ख्याल में इसमें कोई प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए। और अल्टरनेटिव तो हर चीज़ का मौजूद है, हमें सिर्फ थोड़ी कोशिश करनी चाहिए कि हम इसको किस तरह से हल करें।
DrVanu ने बताया कि इसी तरह से कई दूसरे मुस्लिम शासकों ने भी गाय, जिसे हमारे देश में गौ माता कहा जाता है, उन्होंने देशवासियों की भावनाओं का आदर करते हुए गोहत्या पर पूरी तरह से पाबंदी लगाई थी। DrAbdulRahmanVanu इस समय कई सामाजिक संगठनों से जुड़े हुए हैं। वो शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों की साफ सफाई के अलावा समाज में फैले करप्शन को दूर करने की मुहिम धीरे-धीरे चला रहे हैं। Abid Naqvi, press9news, Mumbai.